तो आपने कैसे कहा दिया के पाकिस्तान की एकॉनमी जादा भास बादर के पास रहते हूं आपने लिए खेलता है अवाम को नहीं सोचता भी तो आप कहा रहे थे हैं महिश्यत के लिए यह से जादा मजबूत एंदि? मजबूत अगर होते भाई अभी आपने का कि वह चीजे बनाते हैं टाइम सारा जाय करते हम यहां से चीजे खरीद लेते हैं जब आप उनकी चीजे खरीदते हो तो आपके मुलक का पैसा तो बाहर चला गया आपकी वेली यह तो फिर डाउन होगी फिर डॉलर की कीमत बढ़ कि रुपय की किमत कम हो जाएगी अपके लगाने इंदोस्तान बहुत पावर पुल है क्या मुकाबल है कर सकते हैं नहीं नहीं क्यों सर देखें जी आप जो सवाल कर रहे हैं यह भी हमारा नहीं बनता यह चुक्कि हम सिर्फ यह आपने भी सुना होगा यहां कहीं से कपढ़ लिया होगा कि आपको जीड़ीपी या किसी का पता है कोई नहीं पता मुझे चोड़ें बाज यहां मेरे बारे में आपको कैसे पता होगा मुझे पूचेंगे तो पता है मैं बताना चाहूंगा आपको बात conversation करतें इनके पार नोलिज है बहुत ही अच्छा नोलिज है लेक कि मैं क्या समझाना चाहरा हूँ महिशत के लिया से महिशत के लिया से हर चीज में बहुत आगे चले गए हुए एक जिस मुलक में एक जो ठेले वाला है वो क्यू और कोड से पैसे वसूल कर रहा है ठीक है कूंसे मुलक जादा मजबूत नजर आता आपको इस टाइम के आव बनाते हैं भूं मुश्किल वह करते हैं सारा दीन खब कोपके बना कि हम सब्सक्राइए भी कि और बताएंगे हमें टाइम वेस्ट निकरना पता चीजे बनाकर दूसरे मुलकों को पेच जो यह जो बना रहे हैं ठीक है मुबाइल बना रहा है आइफून भी एक्सपोर्ट कर रहा है जी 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 वह बनाता है हम बैड के पढ़ते हैं हम अपना कारों बाहर करते हैं पड़ाई लिखाई पीछे कि पीछे कि तो ही है तो नहीं है अलाम ज्यादा मादारिस हमारे इस मुल्क में तर från तोड़ा है इतर मदारिस के अंदर साइंस बढ़ाई जाती है जी आलहांब दोल्ब जी के बारे में क्या जानते हो सब्सक्राइब क्या पूंचाता है सैंसे लिटेशनी लफ़ जो लेट्न सब्सक्राइब किया है साइंस एक ऐसल वर्ड है जो सैंटिय जो अग्जाय है प्रश्ट की तब तार हूं साइंस सिसल वर अलिटीनिय लव विच इस उगने सम अलाइटीनी वर्ट इस इस फिर जैस विच इस ऑगना सम लवर्ट सैंटिका विच मेंज तो आँगाँ वाउरमेंट आवर कंट्री आवर इंफिर में आविन कि देचे हैं और नहीं कितने रसानिया करती है कि और इंट्रेंच लाइए हमें कि लोग से कहां पहुंच जाते हैं उसके बाद मेट्रो उसके बाद उसके बाद अब आप स्पीडों काफी हैं जिए चला चुकी है पर दस हो गया यार एपरिशेट क्या बात पाकिस्तान के मदारिस के स्टूण चाह गया आज क्या कहेंगे आप कि इससी तरह आपने कहा कि जीडीपी में पी इंडिया से हम आ गये हैं एकॉनमी में भी हम उन से आ गये हैं उनकी फोर ट्रिलियन डॉलर्स की एकॉनमी है और हमा इडार के पास रहता हूं दरता हौए इदर करना मनासिम लिया यह नहीं इस पतातों के वह अक्तिव कारते हैं उनके रहते हैं उनके साथ 2 तेन तेनं उनकी मिल्टरी के फोजी होते हैं हम जब जाते हैं तो हमारे साथ कोई भी नहीं होता हमारे शेयर जवान जो हमारी मिल्टरी के फोजी हैं यह भाई भी ठीक खड़े होते हैं ठीक है तो हम अपना खुद का काम करते हैं वह बुजदल इसलिए हम करते हैं तो अपनी जान की सिक्योरिटी कर रहे हैं दुश्मन का क्या पता कब गोली पाकिसन कभी यह अभी डरके मारे आप तो कहरें मैं बहादर हो गोली पड़की फिर फिर वह शाहदत की महुत मानेंगे तो फिर शाहदत वह तो मिली जाएगा लेकिन जिंदा रहेंगे तो कोई काम भी आएंगे न मुलक के यह तो बेवकूफी आप तो अकेले चले जाते वह अपने सब्सक्राइब तो वह तो अच्छे करते हैं अपनी स्कूर्टी तो करने मुलोग के काम हमने क्या क्या आना है जिसका इदर हमारे मुलक में टाइलिंग को नहीं देखते टाइलेंट को ठीक है इदर जिसकी सबारिश हो जाती है जिसके साथ पास ज्यादा पैसा उसको आगे बहिते हैं नोजवान को काम नहीं करने देने थे नोजवान को अभी न मेरे जो टॉपिक है जिस पर मैं बात कर रहा हूं वह मेरा टॉपिक है वह इंडिस्ट्री लेवल पे अगर टोप 10 अगर मैं बात करूँ पाकिस्तान और इंडिया की दोनों की मिलाकर यूट्वर कौन से उनमें आपको टॉप 10 में टॉप 10 यूट्वर इंडियान के नजर आएंगे हैं चोटी सी वीडियो है मेरा दोस्ते कि इंडियन मैं बार बार इसलिए बाते कर रहा हूं क्यूंकि वह कह रहा है कि आप आप जरह यह अपनी पबलिक को दिखाएं और पू 912 बिलियन ये टॉप 10 कंपनियों का कितना दब दबा है आप इसे ऐसे समझों कि पूरे इंडियन स्टॉक मार्केट में 5000 से ज्यादा कंपनी रिजिस्टर्ड है इनका टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन है 3.2 ट्रिलियन यानि की 22,000 में अब 32,000 में से 912 बिलियन मात्र 10 कंपनी का है यानि की 10 कंपनियां 30 परसेंट बाजार करती है और वाकी सब्सक्राइब कर 70 परसेंट रखती है अब बात करते हैं पाकिस्तान की तो हमारे टॉप 10 कंपनिया कितनी 912 बिलियन तो इनकी कितनी है 612 बिलियन नहीं सौरी एक पॉइंट डालना भूल गया 6.12 बिल प्राइब एक कानोमी हमारे 348 बिलियन डॉलर्स कि है क्या चाहिए जो आ रहा है वो अपने लिए खेलता है स्वाम करने सोच तो आप कहा रहे थे मैश्यत के लिए असे जादा मजबूत हैं अब यह आप ने का कि बनाते हैं टाइम सारा जाय करते हम यहां से चीजे खरीद लेते हैं जब आप उनकी चीजे खरीदते हो तो आपके मुलक का पैसा तो बाहर चला गया आपकी वेली यह तो सब्सक्राइब करना चाहिए अफसोस की बात है हम अपनी चीजों के वैल्यों नहीं देते हैं हमारी जो हकूमत है यह सी बात है वह इंडिया क्यों हम से ज्यादा आगे चला जा रहा है उनकी हकूमत है है क्रप्शन नहीं करती हमारी हकूमत है यह देख लें वजीर वजीर आजम भी अनुवाज श्रीफ है मैं बताना चाहूंगा आपको बात करते हैं इनके पार नोलिज है बहुत ही अच्छा नोलिज है लेकिन थोड़ी डिरेक्शन इनकी ना अपन डाउन है जहां पर इंड महिशत के लिए हर चीज में बहुत आगे चले वे हमने क्या खर … मैनिफेक्ट्यक्ट्र करना Кुण अपने को त्यारत और होकमरान रोच लेते हैं वह कहते हैं अपने करेंगे पिर आप लोग नाम होगा हमलोग आपको कोई नहीं रोके गा जब इनसान कि शीज के रास्ते पर निकलता है जार मुझा जादा भी आती है अगर आसा सीधा होगा जागर रास्ता इल्टा आपको क्या काम सही है क्या मैसिज देना चाहेंगे अभी आप मान गए या नहीं कि महिशते लियाद से इंडिया हमसे आगे चला गया मान गया अब हम मान गया देखे ना मैं वह पहले बात की थी कि हमां उनकी खूंबत है जो वह क्रेप नहीं है इस आप लोगों ने देखा कि हमें यहां पर मतलब क करने का परपस आपस यह है क्या लगता है कि एकोनोमिकल लिहाँ से अगर हम बात करें जीडीपी के लिहाँ से अगर हम किसी बीशाक्टर से बात करें मुझूदा टाइम के अंदर कौन सा मुलक जादा पाउरफुल है पाकिस्तान या फिर हमारा पड़ोसे में लोग हिंदुस्तान नहीं हिंदुस्तान बहुत पाउरफुल है क्या मुकाबले नहीं कर सकते हैं नहीं क्यों सर देखें जी आप जो सवाल कर रहे हैं यह भी हमारा नहीं बनता यह चुक्कि हम सरफ यह आपने भी सुना होगा यहां कहीं से कपड़ लिया होगा बाकि आपको जीडिपी यह किसीज़ का पता है पता कोई नहीं पता मुझे बाइच चोड़ें बाज यह मेरे बारे मे एक जो ठेले वाला है वो क्यूर कोड से पैसे वसूल कर रहा है ठीक है जिस मुलक की आप बात कर रहे हैं और हम जो हैं अभी तक फंसे हुए हैं कि मास्क लगा नहीं आया तो यार पीछे जाएं वो पांच रुपै का हमने कमिशन ता है कि वह वहां से मास्क लगवा कर आए किस एकानुमी की आप बात करेंगे कौन सी एकानुमी होगी आपकी ठीक है न जी तो इसलिए मतलब मैं चुक्के पी एच्डी लोगों को लीड करता हूँ तो आपके हथे चाड़ गया हूँ बाहराल गुजार रही है कि इस मुलक में तो एकानुमी की बात नहीं करनी चाहि करेंगे तो ही अवाम को हमारी आने वाले जर्नेशन को जहां पर वो यूट्यूब पर और चीज़े देखते और वीडियो देखती है उनके हाथ पर यह वीडियो लग जाएगे तो किसी टीचर ने हमें एकानुमिक पर गाइड किया तो यह बाते भी होंगी एडिया ने जो हर एक चीज़ को दो नमबर कारोबार बनाए एमाजोन को देखें तो हमारे पे कई अजला पे पबंदी लागी है कि यह लोग बाहर बेरूने मुल्क जा नहीं सकते तो आप किसकी बात करते हैं यहां पर है इतनी हर एक चीज़ के अंदर यह तो शुकर है कि इसके कॉइन सा को कि यह पौदे मेरे लगाए हुए यह मैंने इदर कच्रा नहीं फैंक यह कौइन्स मैं एक लेता हूं मैं उन्हें पांच लुप ज्यादा ले लें मेरे मुल्क पे लगए अगर मुझे इसका यकीन हो कि मेरे मुल्क पर लगेंगे तो बिर मैं मुल्क को फुरॉरिश करू है बरल का हमें deja pa बहुत जादा हमने माना कजाता है तो हमिना करन की अधिया की बाद आज तो यहां पर जबादी हो जाते हैं कहते हैं कि भाई इन्डिया तो कुछ भी नहीं है हमारा एक बंद टेए उन्देख लाอरा के मरा पांशर गोलॉथ उसलिए करम न यहां के मैं यह हम father time being होते हैं जजबाती है जब मेरा मकसद है ना तो मैं उसी के लिए जजबाती होता हूँ जिसमें मेरा मकसद होता है, मैं वैसे जजबाती नहीं होता, मौलवी है तो जब उसका मकसद, मतलब वो भूग लगती है, वो जजबाती हो जाता है, मुझे भूग लगती है, मैं जजबाती होता है, स्यासदान को भूग लगती है, वो जजबाती हो जाता है, हम जजबाती न कि वो जो हकीकत यह है कि एकानोमी के हवाले से हमसे बहुत आगे चला गया है क्या लगता कि आपको अभी जितने को हमने चार जंगे भी लड़के देखने कोई हल निकला नुक्सान आज हमी उठा रहे हैं तो क्या इन अवाम को जिनके दिलों में जिनके दिमाग में आप सब्सक्राइन मेरा नंदे कर नहीं हैं अपके घर के साथ हुद को हम देखे न आप अपने बाई Pi को नीचा दिखाने के चकर में आप पडोसी में गली महले के बालों को नीचा दिखाने के चकर में इंडिया तो फिर हम उसी अप इंडिया तो बहुत दूर की बात है इंडिया को छोड़े इंडिया तो आपसे बहुत दूर की बात है यह जो बात है तो गली महले में हमारा पडो होएगी एंदा कोई बड़ा महल होएगा अच्छा और होता भी है यह मैं आपको बता दू होता भी है लेकन बाद यह के अगर है भी तो मुझे फिर इस तरह का काम नहीं करें किसी और को मौका देना चाहिए लेकर हम क्या करते हैं बस मैंने एक बात बताई ना कि हम सबसे पहल अगर मैं बंगलादेश के देखू हूँ तो पाकिस्तान के साथ उनके रिलेशन अच्छे नहीं बागी सबके साथ उनके रिलेशन बेतर हैं इंडिया को मैं देखता हूँ चैना के साथ लड़ा का मसला होने के बाद भी ट्रेट कर रहे हैं पाकिस्तान के साथ उनके वह आप यहासियत है कि मंगलाडेश के सामने हैं इम्हानफान की और इंडिया की किरनसी नहीं नहींञारे मुझा भाइब भाइब कोई सची नहीं है, बाकिसान तरकी कर रहा है, नहीं इन्शाओ लाह, हम बिलकुल आसमान को छू लेंगे, हमारी आने वाली नसले असमान को छू लेंगे, इन्शाओला, तो ये बाते मैं कर सकता था लेकर अगर आपकार रहे हैं तो चलें बताएं लोगों को क्या ओरिजिनल से ठीक है जो कि अच्छा लगा सर बात करके थैंकिस अश्वाम्री को वालेकम साम पाहिजन कैसे हैं शुकर अल्ला का अम आपका उस्मान क्या करते हैं अकॉंटेंट की ज हिंदुस्तान हिंदुस्तान जादा पारफल नजर आता है कौन से चीजें जो से मजबूत बनाती है हिंदुस्तान में हर एक चीज बैस्ट है आइधिंग पाकिस्तान से मेडिकल देख लें स्पोर्ट्स देख लें अवराल आई तिंग बैस्टाव इंडिया जबर्दस हो एक मुझे मेरे इंडिया के दोस्ते वीडियो बेजी है वह कहता भाई आप कहते हो कि आपके लोग कहते हैं पाकिस्तान ज्यादा मजबूत है इंदुस्तान से तो ये वीडियो पाकिस्तानी पापिले को दिखाएं ज़रा इंडिया के जो टॉप टेन कंपनीज है निफ्टी पे रिजिस्टर्ड है जैसे रिलाइंस एच डी एफसी इनका दस कंपनियों का टोटल मिलाके वैल्यूएशन बनता है 912 बिलियन ये टॉप टेन कंपनियों का कितना दब दबा है आप इसे ऐसे समझों कि पूरे इंडिय बिलियन मात्र दस कंपनीज का है यानि की दस कंपनियां 30% बाजार करती है और बाकी सब मिलकर 70% रखती है अब बात करते हैं पाकिस्तान की तो हमारे टॉप 10 कंपनियां कितनी 912 बिलियन तो इनकी कितनी है 612 बिलियन नहीं सौरी एक पॉइंट डालना भूल गया 6.12 बिलि 30% उनका कंपनीज बना रही है 30% के कंपनी बना रही है क्या कहना चाहिए हमारे तो आसपास भी नहीं लगती है पाकिसान बहुत बहुत पीछे है और मेरे हाल से शैद हमारे से अगली जनेरेशन भी उनके करीम नहीं जा सकती बहुत दूर यह अब 30 साल मेरी एज है मैंने अ पाकिसान पिछे आता जा रहा है अफगानिसान आगे चला गया तरकिश आगे चला गया मतलब कि सब आगे जा रहे हैं कुन से ऐसे फैक्टर से जो आगे बंढ़ने नहीं देते हमारे सबसे पहले तो गोर्मेंट सियासत हमारी उस तरीके की है कि अब जो यंग जिनरेशन है आवोड आने को दियार नहीं है उन्हें पता है कि जो मर्जी आजे हमारा क्या बलाओगा बिल्कुल ऐसे हैं कोई फ्यूचर नहीं कोई नहीं इसलिए तो अभी कितने लाग दोजार ताइस में कितने लाग स्टूड़न्स बाई चलेगे हैं तकरीवन पीस लाग से जादे हां तो वह उनका मक्सद यहीं तो नहीं है पढ़ना उन्हें काम करना तो यहां बिल्कुल अब मैंने मास्टर किया हुआ है तो जौब दर बटक के दो जौब मिली है और वह भी तरले मिंतों से इतनी सैलरी इतनी ऐसे समझ लेके यहां ना पढ़ाई का को स्कूब है ना किस अगर हम अपनी जीडीपी की बात करें महिश्यत की बात करें किसी भी चीज़ के कंपैरिजन अगर हम अपने परोसी मुलक के साथ कर रहें कंपैरिजन क्यों कर रहा है यह भी बताता चलू सर अब देखेंगे हमने शुरू में जब अलग हुए तो सफर एक साथ शुरू किय आज वो कहां पर हैं और हम कहां पर हैं क्या लगता है कि एकॉनिमिकल तोर पर वो हमसे जादा स्ट्रोंग है या हमसे जादा मजबूत है जिए जी जो हकीकत है वो तो यही है कि वह हमसे बहुत ज्यादा मजबूत है और हम अगर कह लें कि हमारा जो है रेटिंग माइनस में तो पिलस के जा रहे है चánt किसी भी शुबह नेबेaz इनको अपक्ष में में देक्षक्त कि हमारे साथ हुते थे जो स। से अलग भूसें तेγαड्य में जिसे पर अने बंगला खिश कहते हैं वह देखने़ का यह आ हाली में यह आपके सामने अफगानिसान है जो के अपनी सोलर प्लेटे था खुद बना रहा है और हम लोगों का अपने सूपर कार बना दी है और हम लोगों को हैं आपको पता ही है कि जो हलाद चलने जो इस मुल्का अभीडा घरक कर दिया इस 18 माह में जा उन्निस माह में मेरा ख्याल है इसके बाद तो आप कुछ रहा ही नहीं कि लोगों का गुजर बसर इतना मुश्किल हुआ है कि ना तो बच्चों की पीसें लोगों से दी जा रही है अगर वीज़ा रेंज़ कर देते हैं तो बिजली के बिल गैस के बिल दूसरे फिर यूटिल आ जा जाते हैं इ इंडिया के तकरीब रबन की वेलिएशन बन रही है उनकी उनकी कमपनीज की थ्री पॉइंट टू ट्रीलियन डॉलर्स की वेलिएशन बन रही है उनके कमपनीज की क्या ऐसी चीजें जो के हमारे तो जिदनी वन बिलियन डॉलर के एक कमपनी की वैलिएशन वह भी गोर्मेंट के दारा हमारे प्राइवेट दारे को आगे बढ़ने क्यों नहीं दिया जाता है कि असल में ना Community private कि हमारे यहां पे तो कोई सिस्टम ही नहीं है मुझे तो कोई सिस्टम नी नज़र आ रहा है सब्सक्lexe अब्सक्राइबा थी कुछ नज़र। की रिपार्टमेंट को अठालें यह यह कोई नेशु इतर पर हर चीज चलिक कैसे चलिए कोई पतानी कौन चलने वला है पीछे कौन है आगे कौन है क्या पैसे कहां से आ कहां जा रहे हैं जो revenue कहां से generate हो रहा है कोई पता लग रहा है कोई नीज बता लगारा है अगर आप बात करेंगे अफगानिस्तान की अपने परोसियों के सथ सिवाए पाकिस्तान के उनके सब के साथ relation बहतenter है, आप बात करेंगे हिंदूस्तान की इंडिया की, उनके भी पाकिस्तान के अलावा सब के साथ relation बहुत अच्छे हैं, चाना के साथ लदा का मसेला पिर भी ट्रेड करते हैं हमारे अपने परोसें के साथ मसेले घराब क्यों एं किसी भी परोसे के साथ बात कर ले हम किसीसा बनागे नू소ा कि नियुकी दिया हमसाय के जो हखूक है लोग न लोग नहीं अदा कर रहे हैं आज से दो माँ पहले बेतरीन काम था, कहां पे पिशावर में अफगानिस्तान में बेतरीन काम हो रहा था, जब आप एक हमसाय को उठा के चालिस साल रखने के बाद उसे कहेंगे निकल जाए यहां से, तो वो क्या बिजनस करेगा आपके साथ, बहुत दूर की बात है, मतलब हम इधर देखें या उधर देखें, हमसाय है हमारे साथ, आपने चालिस साल उनको जब अपनी जरूरत ही, यहां पे उनके बच्चे पैदा होगे, बड़े होगे, अब जब आप उनको निकालेंगे, हमारे साथ बिजनस करेंगे, कभी भी नहीं करेंगे, और ना ही वो इज करने दिया जा रहा है, जिसमें सबसे बड़ा कसूर में है, खुले लफजों में बताऊंगा, हमारी स्टैबलिश्मेंट का है, जो इसने कभी भी हमारे मुल्कों जो है न चलने नहीं दिया, बड़ा जो किरदार हमारे जुडिश्री का है, वो अगर इंसाफ अगर इंसाफ सिस्टम अगर अच्छा हो, इंसाफ देने वाले अदालते एची तरह चलें, तो वो मुलक तरकी कर जाता सर, आप देख लें, आप अमेरिका के मिसाल ले लें, उनके जुडिश्री सिस्टम कितना बैतरीन काप करता, अमेरिका कितर जाना, आप इंडिया का दे लें सर, पाइफ बिलिएन डॉलर्स टू पॉइंट फाइफ बिलियन डॉलर्स टीके ना, च्छासर्ट अरब रुपे कमाएं, च्छासर्ट अरब रुपे, चैसर्ट हजार अरब रुपे, तो वह आप लगाए, कि हम लोग तो अभी मुझे नहीं समझ आ रही कि मुझे तो ऐसे लेने चाहिए जितनी वह बड़ी दुनिया की लिए वह सूपर पावर बन चुका जिस तरह दुनिया का वह बन चुका हर एक चीज इंडिया अगर उसके साथ भी चाहना के साथ भी ट्रेट करता है तो दो तकरीबन फिफ्टी-फिफ्टी करते हैं पच्छिस परसन वह लेते ह बयारे हैं प्रसंब्ले देते हैं छिए रफ लेने का काम कर रहे हैं थे जिस विर मांघ रहे हैं हम सिर्फ मांगा रहे हैं बैगिंग कर रहे हैं हम लोग